आगे राव दराई हैं नागरिक संघर समीती सदस्यों समेश शहर के गड़मानी लोगों ने सिम्स चौक में रेलवे बोर्ड चेर्मेन का पुतला जलाया उपस्थित लोगों ने रेलवे प्रशासन और केंसरकार के खिलाब जंग कर नारिवाजी की नाराज सुप्रिम कोर्ड के अधिवक्ता सुधीब शिर्वास्तों ने बताया कि अब तो हद हो गई यात्री और जंता गौड हो गए हैं कोईला लदान केंसरकार की प्राथ्मिक्ता में शामिल हो गया है बरदास की कोई सीमा होती है अब हमारे सामने आंदोलन के अलावा कोई दूसरा रास्ता भी नहीं बसता है कांगरे सिनेता महेश दूबे ने कहा कि आपको अच्छे दिन मुबारक आप हमारा खराब दिन ही लोटा दो च्छे महने से जो छोटे रेलवे के स्टेशन है उनमें स्टापेज बंद है त्वरगी रोडवे बंद बिलहा में बंद बेल जाना ठोंसरा और उसके बाद मार्थ से लगा का ट्रेने जब पाये तब केंसिल कर रहे हैं और केवल कोईला उठान केवल कोईला लदान पर पूरा रेलवे का ध्यान है आज जब इतनी पूरी सिती है के पैसिंजर टाइलेट पे ट्रेवल कर रहे है या उसके बाद प्रेन कैजिल हो जा रही है उसके बाद यात्रा नहीं कर पा रहा है और रेलवे बोड चेर्में द पूरा कारोबार हमारा पूरा जीवन हस्त व्यस्त हो रहा है और कलकत्ता और दिल्ली और बंबई और गुजरात को बिजली के लिए कोईला चाहिए तो अपनी में उस्ताकूत करें यह कोईले के लदान के नाम पर यात्री सुविधाओं के साथ जो खेड़वार है यह बर्दास्त ही क्या जाएगा आने वाले समय में अंदोलन को बड़ा रूच देगे हमारे जन प्रविधियों को रखकर हम लग बहां दोलन करेंगे यहां कि इस्तानी सांसा जो 36 गड़के हैं उनको सोचना व विचार करना चाहिए कि किस तरीके से लगभग सत्की जड़के अंदर 400 इस्तेशने बंद कर दिये गए जहां पर याथियां चड़ते और उतरते हैं बड़े सर्म की बास है कि हम सब समाचार पत्रों में देख रहे हैं इसके दुखत दिन और क्या देखेगा बहुत आपने अच्छे दिन की थी और इसना अच्छा दिन नहीं चाहिए हमारे निवेदे में कि हमारे बूरे दिल्लाद हो कि हर छोटरे स्टेशन खुले रहे हर देखा से यात्री चल सके उतर सके वह बूरे दिल्लाद जागत सा होगा